Hey guys, welcome back again on channel आप सभी को happy new year और नया साल आपका और आपकी पुरी family का बहुत सारी खुशियों के साथ शुरू हो और खतम भी हो अभी नया साल के पहले दिन दुपेर को ये वीडियो में सूट कर रहा हूं और आपको ये वीडियो मिल जाएगी साम तक वेसे वीडियो में कुछ ज़्यादा फरक नहीं है, 19-20 का फरक है फिर भी उम्मीद करते हैं कि रोकेट के इंवेंशन की वीडियो के साथ होमस्टेज चैनल भी रोकेट की तरह तेजी से ग्रो करें और पूरा साल एक्साइटमेंट और पोजिटिव एनर्जी से बरा रहा है वेसे फिंगर क्रोस करते हैं और उम्मीद करते हैं कि इंडियन स्पेस रिजर्च और इस रोकेट डेवलोप करें जो इंडियन वयम नोट को डाइरेक्ट मार्स तक पहुंचा सके और इसी पॉजिटिव एटिट्यूट के साथ सुरू करते हैं रोकेट के इंवेंशन के वीडियो को मेरे साथ में हूँ विजाल और आप देख रहे हैं होम स्टेज रोकेट की एक ऐसा एयरकाफ्ट है जिसको किसी भी एटमोस्फेयर में उड़ा सकते हैं रोकेट एरोप्लेन की तरह उडान बरने के लिए हवा की requirement की ज़रूँत नहीं होती है रोकेट को ये धर्ती के atmosphere या किसी और भी atmosphere में यानि कि outer space में भी उड़ सकता है हम humans के पास धर्ती पर एक जगा से दूसरी जगा जाने के लिए aeroplane था लेकिन धर्ती से बाहर के atmosphere में जाने के लिए यानि कि space में जाने के लिए specially rocket का invent किया गया था rocket के invention ने science की film में एक revolution लाकर खड़ा कर दिया rocket के invention से आज scientists ने धर्ती के बाहर research की और दूसरे planet पर जीवन खोजने की कोशिज कर रहे है और इसी rocket vehicle ने धर्ती के humans को moon तक भी पहुँचाया rocket एक ऐसा aircraft है जो earth की gravity को jump करके outer space में पहुचता है और का जाता है कि future में यही rocket humans को solar system के सभी planets तक पहुचा पाएगा और आगे यही rocket humans को galaxy की remote border तक भी पहुचा सकेगा और rocket के उडने का principle newton के गती के तिसर नियम क्रिया तथा adverse reaction पर based on है rocket के अंदर liquid oxygen को fuel के form में इस्तमाल किया जाता है इसमें fuel को जलाया जाता है जिससे high pressure पर gas generate होती है और यह gas आग के form में पूरे pressure को नीचे निकालता है और इतने pressure के reaction rocket को बहुत तेज velocity से आगे की और यानि की उपर की तरफ ले जाते है और अगर rocket का invention नहीं होता तो humans आज space में नहीं जा पाता हमारा antrix में जाने का सपना सपना ही रह जाता और आज जो rocket की help से इतनी बड़ी बड़ी deadly किस्म की missile बना ही जा रही है वो भी नहीं बन सकती सायब सबसे पहले rocket का invention का जाता है चीन में हुआ था और ये rocket वेसा नहीं था जो space में जा सके सुरू में rocket का इस्तमाल weapon के form में किया जाता था और ये बहुती dangerous weapon था सबसे पहला rocket का इस्तमाल सन 1232 में चीन और मंगलो एक दुसरे के साथ युद में किया था और कहा जाता है कि मंगल fighters के दुआर rocket technology युरोप पहुँची थी अंग्रेट ने ऐसी चीज कभी नहीं देखी थी और इसे देखके वो घबरा गए और वोर भी आ गए बाद में अंग्रेट सेना ने rocket के बारे में जाना उसकी importance को समझा और इसकी technology को डेवलोप कर पूरे world में इसका इस्तमाल अपनी ताकत को बढ़ाने के लिए किया इसके बाद 19th century में सन 1926 में Robert Goddard दुनिया का पहला liquid fuel rocket शुरू करते हैं और 16 मार्च 1926 को Oberner Massachusetts पर दुनिया का पहला liquid fuel rocket लॉंच किया जिसने 96.561 km per hour की स्पीड से उड़ान बरी ये rocket 10 फिट लंबा था और इसमें fuel के लिए liquid oxygen और petrol का इस्तमाल किया गया था जिसने rocket को धर्ती से उठा कर अंत्रिक्स तक पहुचा दिया अब अब देट करता हूँ कि यहां पर आपको कुछ जानने को मिला होगा वीडियो पसंद आयो तो फ्लीज वीडियो को लाइक और सेर कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइक उनको जरूर दबा दे ताकि हम स्टेट के आने वाली हर एक वीडियो के अपड करे ओरो ने स्ट बनी